बांगलादेश में मचे सियासी बवाल के बाद भारती सीमाओं पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है राज्यों की पुलिस के साथ खूफिया विभाग भी अलट हो गया है इसे बीच उत्राखंड से पुलिस ने एक बांगलादेशी नागरिक को गिरफतार किया है उत्राखंड के रुड़की से पुलिस ने बांगलादेशी नागरिक को गिरफतार किया है गिरफतारी के बाद से खूफिया विभाग और पुलिस अलट मोट पर है पुलिस बांगलादेशी नागरिक से पूश्ताच कर रही है बताय जा रहा है कि बंगलादेशी नागरिक बार-बार अपने बयान बदल रहा है हरिद्वार के रुड़की कोदवाली पुलिस ने पहचान बदल कर चोरी छिपे रह रहे हैं बंगलादेशी नागरिक को गिरफतार किया है धंडेरा गाउ शेत्र में कुछ लोगों ने एक संदिक्द व्यक्ति को बीईजी आर्मी एरिया के आसपास घूमते हुए देखा लोगों को इसकी बोलचाल पर शक हुआ जिसके बाद लोगों ने इसकी जवानकारी पुलिस को दी सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची और संदिक्द को पूछताज के लिए कोदवाली थाने लेकर आ गई बैनापूर बॉर्डर चोरी से पार करके बंगला देश से भारत में प्रवेश किया था और विगत दो तीन माह से उसके दवारा भारत के विभिन हिस्सों में ब्रोवन किया गया है अब वो कलियर में उर्समेला होने की जानकारी प्राप्तकर यहां आया था और रुडकी मे आर्मी एरिया के आसपास कहीं रहने के लिए ठिकाना ढोड रहा था इस सम्मन्ध में जब उससे पासपोर्ट, आईडी और अन्य दस्तावेश तलब किये गया तो वो नहीं दिखा पाया इस पर उसे 14 विदेशी अधिनियम, 13 पासपोर्ट इंट्री इंट्री इंटू आप देख रहे हैं डखल न्यूज